Hello everyone, welcome to my channel Daily Cooking With Payal. So guys, आज मैं आपके लिए सूजी से बनने वाले बहुत ही हेल्दी और टेस्टी नाश्ते की रेसिपी लेकर के आई हूँ, जिसे आप फादर्स डे पे भी बना सकते हैं और आप इसे कभी भी बना करके एंजॉय कर सकते हैं। इवन आप इसे लंच बॉक्स में भी सर्व कर सकते हैं। बहुत ही झटपट बन जाता है और बहुत ही हेल्दी और टेस्टी है। चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। इसके लिए मैंने यहाँ पे एक पैन में थोड़ा ऑयल गर्म करा है, जिसमें हींग डाली है, राई डाले हैं यानी कि मस्टर्ड सीड्स, और साथ ही थोड़े से क्यूमिन सीड्स यानी कि जीरा डाला है, और इन सबको अच्छे से तड़कने देंगे। उसके बाद हमने यहाँ डाली है बारीक कटी हुई हरी मिर्च और करी पत्ता। इसे भी अच्छा सा सौटे करेंगे। सौटे करने के बाद हम यहाँ पे डालेंगे एक बारीक कटी हुई प्याज। इसे भी हम बहुत ज़्यादा भूनना नहीं है, बस इतना कि हल्का सा पक जाए और हल्की सी ट्रांसपेरेंट हो जाए, इतना ही हम इसे पकाएंगे। ये देखिए, हल्का पकने के बाद मैंने यहाँ पे एक टमाटर का प्यूरे बना करके रखा है, जिसे हमने इसमें डाल दिया है। अच्छे से इन सबको मिक्स करेंगे। गाइज़, ये ना स्टफिंग बहुत ज़्यादा टेस्टी बनती है। यहाँ पे अब हमने एक छोटा चम्मच नमक डाल दिया है। नमक हमने यहाँ पे इसी बार इस समय ही डाल दिया है, बाद में आगे हम इसमें नमक नहीं डालेंगे। इससे क्या होगा ना, जल्दी से ये पक भी जाएगा। दो तीन मिनट जब टमाटर पक जाए तब हम यहाँ पे स्पाइसेस ऐड करेंगे, जिसमें हल्दी पाउडर डाला है, लाल मिर्च पाउडर डाला है, साथ ही हम डालेंगे यहाँ पे गरम मसाला, आमचूर पाउडर डालेंगे और थोड़ा सा धनिया पाउडर डालेंगे। इन सभी स्पाइसेस को हम कम ज़्यादा कर सकते हैं अपने टेस्ट अनुसार और इन सबको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। जब हमारा मसाला अच्छे से भुन जाए तब यहाँ पे हम ऐड करेंगे बॉइल्ड करे हुए आलू, जिसे मैंने मैश करके रखा है। यहाँ पे चार बड़े आलू मैंने यहाँ पे लिए हैं उबले हुए, और इन सबको अच्छे से मिक्स करेंगे। स्टफिंग हमें थोड़ी सी स्मूथ ही रखनी है, सॉफ्ट ही रखनी है, क्योंकि हमें जो आगे इसके क्या यूज़ होगा वो मैं आपको बताऊंगी हमारे नाश्ते में। साथ ही बारीक कटे हरे धनिए के साथ हम इसको मिक्स कर लेंगे। हमारी स्टफिंग बनकर के तैयार है और ये इतनी टेस्टी है ना, आप इसके साथ sandwiches, bread roll, bread pakora कुछ भी बना सकते हैं, बहुत ही टेस्टी लगती है। चलिए हमारी इस स्मूथ सी टेस्टी स्टफिंग को हम साइड कर देते हैं। अब देखिए यहाँ पे हमने लिया है एक बोल। बोल में मैं यहाँ पे एक बड़ी कटोरी सूजी, जो कि वज़न में करीब 250 ग्राम यानी 250 ग्राम के आसपास है, मैंने इसमें ले ली है और ये बारीक वाली सूजी है। साथ ही यहाँ पे हम ऐड करेंगे एक कटोरी मैंने यहाँ पे लिया है दही, ये छोटी कटोरी है, इसके साथ अच्छे से मिक्स कर लेंगे। साथ ही यहाँ पे हमने एक छोटी चम्मच नमक डाल दिया है, अच्छे से मिक्स करेंगे। और लिया है साथ ही उसी कटोरी से मैंने इतना पानी ले लिया है, क्योंकि दही किस तरीके का है, आपका गाढ़ा है पतला है, इसके अकॉर्डिंग ही पानी हमारा एडजस्ट किया जाता है। ये देखिए, आप देख सकते हैं बिल्कुल भी पतला नहीं है, स्मूथ है। और आप ये देख सकते हैं अभी बिल्कुल भी स्मूथ नहीं हुआ ना, इसे हम खूब सारा फेंटेंगे। ये देखिए फेंटने के बाद जो हमारा इस, ये देखिए मिक्सचर है कितना स्मूथ हो गया है, अभी भी काफ़ी गाढ़ा है। चलिए इसे साइड करते हैं। अब यहाँ पे मैंने लिया है तीन से चार चम्मच पानी। यहाँ पे मैं ले रही हूँ एक आधा छोटी चम्मच बेकिंग सोडा, आप देख सकते हैं, क्योंकि मैं इसे बेकिंग सोडा से बना रही हूँ। आप चाहें तो इनो पाउडर भी यूज़ कर सकते हैं।
इसे क्या है ना, पानी में घोल के जब हम इसे डालते हैं ना तो इसका रिज़ल्ट बहुत ही ज़्यादा अच्छा आता है। ये देखिए, इस तरह से घोल करके मैंने इसे पानी में ऐड करके इसमें डाल दिया है। और ये देखिए, आप देखेंगे जैसे ही हम इसे मिक्स करेंगे ना, हमारा जो मिक्सचर है बहुत ही स्मूथ और फ्लफ़ी हो जाएगा। ये देखिए, आप देख सकते हैं कितना अच्छा ये फूल गया है। ये देखिए, कितना फूला फूला एकदम मिक्सचर हमारा बन करके तैयार है। चलिए अब अपना नाश्ता बनाना शुरू करते हैं। इसके लिए मैंने यहाँ पे एक केक टिन का यूज़ करा है। आप कोई भी डिश ले सकते हैं या कोई भी कटोरदान वगैरह जो भी आपके पास अवेलेबल है। अगर नहीं है तो आप इसे कटोरी में भी बना सकते हैं। ग्रीस करने के बाद हमने इसे आधा मिक्सचर इसमें डाल दिया है। और क्या होगा ना जब हम इसके क्यू स्लाइसेस करते हैं, जब हम इसे कट करते हैं तो हमारे वो जो है इवन निकल के आते हैं। बस वही इसका फ़ायदा होता है। मुझे ये बहुत अच्छा लगता है। बस दो से तीन मिनट हम इसे बॉयल यानी स्टीम होने देते हैं। देखिए, तीन मिनट बाद ही, तीन से चार मिनट बाद ही बहुत अच्छा ये देखिए कितना फूला फूला हो गया है और ऊपर से अच्छे से सिक गया है। बस हमने इसे निकाल लिया है। अब हम क्या करेंगे ना, इसके ऊपर जो मेरे पास धनिया की चटनी थी मैंने वो लगा दी है। आप चाहे तो यहाँ पे केचप भी लगा सकते हैं या फिर कुछ मत लगाइए बिना उसके भी, क्योंकि हमारा जो मसाला है वो काफ़ी फ्लेवरफुल ही है। बस इसे अच्छे से स्प्रेड कर देंगे हम सारी तरफ। और जैसे ही हम चटनी लगा दी, अपने मसाला लगा करके सब तरफ, और इसको ना काफ़ी अच्छी सी लेयर लगाइएगा, नहीं तो ना मसाला अगर कम लगा होता है तो टेस्ट कम अच्छा लगता है। अच्छे से मसाला लगाइएगा खूब सारा सा। और इसको भी ना दबा करके इस तरह से देखिए पूरे पे स्प्रेड कर दीजिएगा। ये देखिए, इसीलिए हल्का सिका होना बहुत ज़रूरी है। अगर हम सिका नहीं होगा तो जो हमारी स्टफिंग हम लगाएंगे ना तो वो ख़राब भी हो सकता है। ये देखिए, लगाने के बाद हम क्या करेंगे, अब जो हमारा बचा हुआ बैटर था ना वो हम इसके ऊपर ही डाल देंगे। ये देखिए, और डालने के बाद क्या करेंगे, इसको अच्छे से हम सब तरफ फैला देंगे। ये देखिए, इस तरह से टैप कर दिया। ये देखिए, सारे कॉर्नर्स इसने कवर कर लिए हैं। बस अब इसे कुछ नहीं करेंगे, अब हम इसे स्टीम होने के लिए रख देंगे। 10 से 12 मिनट इसे स्टीम होने देते हैं। और ये देखिए, स्टीम होने के बाद क्या शानदार हमारा फूला फूला बिल्कुल बढ़िया सा नाश्ता बन करके तैयार हुआ है। और आप देख सकते हैं कितने कितने कम तेल में बना है। और ये देखिए, नाइफ़ डाल के हमने चेक कर लिया, बिल्कुल क्लीन निकला है। सेंटर में से भी आप चेक करें और साइड से भी चेक कर लें अच्छे से, ताकि आपको पता चल सके कि कहीं से ख़राब तो नहीं है। बिल्कुल सही सिक चुका है, तो हम इसे अब निकाल लेंगे। जब तक वो ठंडा हो रहा है तब तक हम एक छोटा सा तड़का हम इसके ऊपर लगाएंगे। उसके लिए मैंने यहाँ पे थोड़ा सा ऑयल गरम किया है, जिसमें मस्टर्ड सीड्स यानी कि राई के दाने डाल दिए हैं, थोड़ा सा लाल मिर्च पाउडर डाला है, साथ ही यहाँ पे बारीक कटा हरा धनिया डालेंगे। गैस को मैंने बंद कर दिया है, ज़्यादा डालेंगे ना जो हमारा धनिया है वो हार्ड हो जाएगा, वो हमें नहीं करना है। बस हल्का सा मिक्स करके और अपने नाश्ते के ऊपर हम इसे तड़के को लगा देंगे।
इससे ना नाश्ते बहुत ही खूबसूरत लगने लगता है, आप देख सकते हैं कितना बढ़िया लग रहा है। सब तरफ़ स्प्रेड कर दिया है और अब इसके हम सब तरफ़ से कॉर्नर्स क्लीन करके इसे कट कर लेंगे। और जब ये हल्का ठंडा सा हो जाए ना मतलब पाँच सात मिनट बाद ही आप इसे छुएँ, नहीं तो क्या होता है जैसे हमारा केक टूटने लगता है ना गरम गरम में, वैसे ही ये नाश्ता भी है। अगर हम इसे गरम गरम में निकालने की कोशिश करेंगे तो ये ख़राब हो सकता है, बस इसलिए इसे हल्का सा ठंडा होने दें और फिर आप इसे सर्व कर सकते हैं। सो गाइस, कैसी लगी रेसिपी? अच्छी लगी हो तो मुझे वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा, कमेंट में ज़रूर बताइएगा आपको ये रेसिपी कैसी लगी। बहुत ही हेल्दी है, टेस्टी है, बहुत ही कम तेल में बनती है। आप इसे किसी भी समय बना करके एंजॉय कर सकते हैं, पेट भी भर जाता है साथ ही और सबको बहुत पसंद आता है। बच्चे बड़े सभी इसे बड़े मन से खाते हैं। ज़ीरो ऑयल नाश्ता है, आप भी इसे ज़रूर बनाइए। वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, कैसा लगा कमेंट में बताइए और बने रहिए चैनल के साथ। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then take care and bye bye.